और यह जो आखड़ा है दोस्तों आपको हैरान कर देगा कि इतना पैसा तो निस्क्रिय खतों का EPFO के पास करीबन 6800 करोर है कोई वारी सेन नहीं है कोई लेने वाला नहीं है इतना पैसा तरीकिसे इस्टलाइस हो तो सब को हायर पैंशन में मिल जाए और मिनिमम पैंशन भी बढ़ाई जा सकती एप्योफो का फंड पीए फंड का लाखों में विज़ा आप दोस्तों कैसे हैं आप दोस्तों हाल में मुझे एक आर्टिय प्राप्त हुई है जिसमें एक आर्टिय कारे करता स्री अजे कुमार जी ने एप्योफो से जानकरी मांगी है कि जितने भी एप्योफो में निस्क्रिय खाते हैं या मिसलियस खाते हैं जिनका कोई वारिस नहीं है उनका कितना पैसा एप्योफो के पास में पढ़ा हुआ है तो इसकी जानकरी एप्योफो ने एक आर्टिय का जवाब देते हुए यहां और निस्क के एक हतों का इतना पैसा पड़ाया जैसा कि मैंने पीछले वाले वीडियो में डिसकुश किया था यहाँ पर थोड़ा सा आपको यह दूजला दे कर आवा क्योंकि जैसा मुझे आर्टे प्राप तो भी वैसा ही मैंने आपके सामने इसको प्रिजेंट करने की पू दोजार पांच के दहत मांगी गई सूचना की आप होती है अब यहाँ पर देखे जो मेंन कुश्चन है जिन्हों ने जानकारी मांगी दी के वर्स दोजार बाइस तेज की रिपोर्ट के अनुसार बिसनियस बंध खातों में सदस्यों का कितना पैसा जमा है अब एपीफों 2020 को सदस्यों के निस्क्रिय खातों का सेस यह जो देखे यहाँ पर करीबन करीबन 6,800 करोड रुपे है यानि की 6,800 करोड रुपे तो एपीफों के पास में निस्क्रिय खातों का पड़ा हुआ है जिसका कोई वारी सेन नहीं है कोई लेने वाला नहीं है इतना पैसा पड़ रहा है क्यों नहीं higher pension को वो जल्दी-जली release करता है या फिर minimum pension जो काफी समय से मांग की जा रही है जिसको बढ़ाने की मांग की जा रही है क्यों नहीं उसको बढ़ा देता है EPFO बार बार यही supreme court में या अन्य जगों पर यह हवाला देता है कि EPFO loss में जा रहा है उसके पास में पैसा नहीं है तो यह पैसा फिर कहां से आ रहा है जैसा कि हमने पिछले वाले वीडियो में discuss किया था EPS corpus जो है वो ही इतना है और EPS का जो profit है वो इतना ज़्यादा है कि अगर वो proper तरीके से utilize हो तो सब को higher pension में मिल जाए और minimum pension भी बढ़ा ही जा सकती है लेकिन दोस्तों EPFO इन पर पता ने किस तरह से work कर रहा है और जो पैसा EPFO के पास में इतना सारा fund पढ़ा है कहां पर वो invest कर रहा है और invest करने से भी जितना भी interest उनको मिल रहा है वो भी profit में ले रहे हैं तो दोस्तों ये बहुत एक तरह से controversy बात हो लिए कि एक तरफ तो आप RTA का जवाब देते हुए बता रहे हैं कि हमारे पास में इतना पैसा ह और तो जो निस्क्रिये खाते हैं जिनके वारिज नहीं उसका पढ़ा है EPFO का fund पीए fund का लाखों में पैसा पढ़ा है और इसके अलावा EPS Corpus में भी लाखों का पैसा पढ़ा है फिर भी higher pension की जो demand एक साल से अभी तक जो है EPFO ने solve नहीं करी है date by date बढ़ाते चला जा रहा ह है और जो interest का उन्होंने जो अवाला दिया था कि जो pensioner है उनसे तो वो interest लेंगे जब से जो higher pension देनी है interest वो लेंगे लेकिन जब interest देने की बात आए तो EPFO ने इसके बारे में हाथ खड़ा कर दिया कि नहीं हम interest नहीं देने वाले है तो दोस्तों यह मुझे लगा कि RTI का जो पड़ाता है और क्यों ना higher pension की जो डेट वो डे वाई डे आगे किसका आते चले जा रहा है और interest जो उसे देना चाहिए अगर वो ले रहा है तो उसे देना भी चाहिए इसके बारे में क्यों EPFO जो है contradictory बात सामने रख रहा है तो दोस्तों यह थी वो आठीक जो आजे कुमा पातराजी ने मांगी थी EPFO से और EPFO ने इसके बारे में जो जवाब दिया है अड़ सट सो करोड रुपे तो निस्क्रे खातों का PF के पास में पड़ा हुआ है तो दोस्तों I hope आपको यह जानकर ही पसंद आई होगी पसंद आई हो तो लाइक कर दीजेगा और इसी तरह की information वीडियो पर आप करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बैल नोटिविकेशन को जरूर हिट कर देगा तो फिर मिलते हैं तब तक के लिए अपना ख्याल रखेगा थैंक यू वेरी मच